नमस्कार, samachar bundelkhand में आपका स्वागत है। मैं हूं जॉली। आइए नजर डालते हैं झांसी की खास खबरों पर।
झांसी में अक्षर संस्था के अध्यक्ष रेणु तिवारी जी ने बताया कि जिस तरह हम कहते हैं कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब हैं भाई भाई, इस दिशा में अक्षर संस्था के सभी सदस्य अपने मन में मानव धर्म, मानव एकता की भावना को लेकर पूरे झांसी में एकता का परचम फहराते हुए मंदिर, गुरुद्वारे, मस्जिद और चर्च पहुंचे, जहां पर उन्होंने धर्मगुरुओं से मुलाकात की एवं उन्हें निमंत्रण पत्र के साथ तुलसी का पौधा स्वरूप उपहार में देकर 15 अगस्त के तिरंगा यात्रा में सम्मिलित होने के लिए आमंत्रित किया एवं उन्हें बताया कि हमारा पचहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस में हम सबको मिलजुल कर एक साथ एक दूसरे का सहयोग करके ही एक उज्जवल भविष्य की कामना की जा सकती है। भारतवर्ष को आज़ाद हुए अब पूरे पचहत्तर वर्ष पूरे होने के हर्ष में हम सब झांसी वासियों को जाति धर्म के झगड़ों को भूलकर तिरंगे के रंग में रंग जाना चाहिए। यही हमारे भारत की आन बान और शान है, क्योंकि जब तक हम एक नहीं होंगे, हम एक विचारधारा से नहीं चलेंगे, हम आपस में ही झगड़ते रहेंगे तो विकास असंभव है। इसलिए हम सबको आपसी झगड़ों, जात पात और धर्म को छोड़कर एक साथ एक मंच पर एकत्रित होना ही होगा और यह मौका दोबारा नहीं मिलेगा। भारतवर्ष को आज़ादी दिलाने में कितने स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने प्राण न्यौछावर कर दिए, उनकी शहादत को हमें व्यर्थ नहीं जाने देना चाहिए। अब वह समय आ गया है कि दुनिया को हमें यह दिखा देना चाहिए कि हम सब एक हैं। इस अवसर का लाभ उठाकर हम सब एक साथ इस तिरंगा यात्रा में ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शामिल हो और यह बताएं कि झांसी वासी कभी जाति और धर्म में नहीं बटेंगे। मानव धर्म, मानव एकता सर्वोपरि है, इसलिए हम सभी झांसी वासी एक धर्म के हो जाएं, वह है मानव धर्म। इसी दिशा में अक्षर संस्था के सदस्यों ने आज सभी धर्म के धर्मगुरुओं को निमंत्रित किया और तुलसी के पौधे को भेंट स्वरूप देखकर सभी लोग गौरवान्वित महसूस करने लगे एवं पर्यावरण के प्रति जागरूक किया। इस कार्यक्रम में सिद्धेश्वर मंदिर के महाजन श्री हरिओम पाठक, पंडित गोपाल दास, अतुल तिवारी एवं सीपरी बाजार गुरुद्वारा की गुरु ज्ञानी महेंद्र सिंह, दिलबहार सिंह भुसारी, सतपाल सिंह, प्रतिपाल सिंह भुसारी, सुरजीत भुसारी, जसबीर सहानी, समूह सात संगत, सेंट जूड चर्च के फादर फ्रैंकी तथा जीवन शाह मस्जिद से मुफ्ती इमरान नदवी, मुफ्ती हर हरफान असदी, मौलाना माहिम नदवी, कारी शाहिद और ताहिर खान आदि सदस्य उपस्थित रहे। Samachar Bundelkhand के लिए मनीष अली की रिपोर्ट।